नमस्कार, SBT News पर पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। कोरोना संक्रमण काल के दौरान बिना अनुमति के व्यवसायिक भवन निर्माण करने वालों के खिलाफ जोधपुर नगर निगम सख्त कार्यवाही करेगा। नगर निगम ने शहर की तिरासी बिल्डिंगों को नोटिस जारी कर सात दिन में जवाब प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। निगम आयुक्त सुरेश कुमार ओला ने बताया कि निगम की ओर से शहर भर में इस तरह की बिल्डिंग का सर्वे करवाया गया। सर्वे के बाद नगर निगम की अनुमति के बिना व्यवसायिक निर्माण करने वाले तिरासी भूखंड मालिकों को नोटिस जारी कर जवाब प्रस्तुत करने के निर्देश दिए गए हैं। बीकानेर के सीमावर्ती क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से नकली नोट चलाने वाला गैंग सक्रिय है। ज्यादातर एक ही सीरियल नंबर के नोट मिल रहे हैं। इस सूचना पर खाजूवाला थानाधिकारी विक्रम सिंह चौहान ने बताया कि इलाके में नकली नोट एक ही सीरीज की चलने की जानकारी मिली है। ज्यादातर पेट्रोल डीजल भरवाने के नाम पर चलाए जा रहे हैं। समूचा मारवाड़ गर्मी के साथ लू का कहर झेल रहा है। पाकिस्तान में बने चक्रवाती तंत्र के असर से अब गर्म हवाएं और अगले दो तीन दिनों तक पूरे पश्चिमी राजस्थान को झुलसा सकती हैं। ऐसे में जोधपुर संभाग के सभी जिलों में लू का दौर चलने और पारे में बढ़ोतरी होने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। जोधपुर में शुक्रवार को अधिकतम तापमान 41 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बीकानेर नगर निगम महापौर और आयुक्त के बीच अधिकारों को लेकर हुए टकराव का आज असर शहर की सफाई व्यवस्था पर नजर आया। आज सभी कर्मचारियों ने सफाई कार्य का बहिष्कार किया। इसकी वजह से निगम में लोगों के कामकाज प्रभावित हो रहे हैं। पार्षद अनीता शर्मा और आदर्श शर्मा ने संभागीय आयुक्त से उक्त गतिरोध को समाप्त कराने के लिए आग्रह किया है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने एक बार फिर कांग्रेस पर निशाना साधा है। शुक्रवार को जोधपुर में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कार्यकाल में पूरे विश्व में देश का मान बढ़ाया है, जबकि कांग्रेस केवल भ्रांतियां फैलाने का काम कर रही है। ये बात उन्होंने आज जोधपुर संसदीय क्षेत्र के शेरगढ़ विधानसभा क्षेत्र के दौरे के दौरान कही। मंत्री शेखावत आगोलाई, बालेसर और देचू में भारतीय जनता पार्टी जोधपुर देहात के बूथ संपर्क अभियान के कार्यक्रमों में शामिल हुए। बीकानेर में भटियारा पंचायत की बगेची तलाई और शमशान भूमि पर कब्जे का विरोध हुआ है। विश्व हिंदू परिषद ने आज प्रदर्शन कर एसपी को ज्ञापन सौंपकर कार्यवाही की मांग की है। ज्ञापन देने वालों में महानगर अध्यक्ष अनिल शर्मा, बजरंग दल के संयोजक दुर्गा सिंह और भटियारा समाज अध्यक्ष शामिल रहे। जोधपुर शहर के सरदारपुरा प्रथम बी रोड पर ज्वेलर्स से हुई लाखों की लूट करने वाले आरोपियों का शुक्रवार को दूसरे दिन भी कोई सुराग नहीं लगा। लूटी गई स्कूटी का अभी तक पता नहीं चल पाया है। पुराने अपराधियों के रिकॉर्ड भी खंगाले जा रहे हैं। तकनीकी पहलुओं पर कार्य चल रहा है। पुलिस बदमाशों की चप्पे चप्पे पर तलाश में लगी है और जल्द ही खुलासे की उम्मीद भी जताई जा रही है।
जोधपुर शहर के आसपास एक मकान और गोदाम में चोरी हो गई। कुड़ी पुलिस ने बताया कि सरस्वती नगर के महेंद्र बिश्नोई ने रिपोर्ट दी कि रात के समय अज्ञात चोर आदर्श नगर कुड़ी भक्तासनी क्षेत्र में स्थित उसके मकान के ताले तोड़कर कीमती सामान चुरा कर ले गए। दूसरी तरफ बनाड़ पुलिस के अनुसार इंद्रप्रस्थ नगर के नांदड़ी के संपत सिंह ने रिपोर्ट दी है कि इसी क्षेत्र में उसका मार्बल का गोदाम बना हुआ है। वहां पर नकबजनों ने सेंधमारी करके ऑफिस में लगी एलईडी चुरा ली। बीकानेर के कसाईयों की बारी क्षेत्र में एक महिला के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने पर स्वास्थ्य विभाग की ओर से आज सुबह से क्षेत्रवासियों की corona janch के लिए शिविर लगाया गया। सीएमएचओ डॉक्टर बीएल मीणा के नेतृत्व में सुलेमानिया मदरसा मोहल्ला व्यापारियान बीकानेर में शिविर के दौरान 101 लोगों ने जांच करवाई। इस दौरान क्षेत्र की मृतक महिला के संपर्क में आए परिवार के सभी सदस्यों ने जांच करवाई। जोधपुर के जिला कलेक्टर प्रकाश राज पुरोहित ने कलेक्ट्रेट में कोविड 19 में बेहतर सेवाएं देने वाले विभिन्न विभागों के 138 कोरोना वॉरियर्स को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। जिला कलेक्टर प्रकाश राज पुरोहित ने सम्मानित कोरोना वॉरियर्स को शुभकामनाएं दी। पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग के अधीन प्रदेश के सभी स्मारक संग्रहालय भले ही पर्यटकों के लिए खोल दिए गए हों, लेकिन जोधपुर के संग्रहालयों को अभी तक एक भी दर्शक नहीं मिल सका है। इसका प्रमुख कारण दोनों प्रमुख संग्रहालय दरअसल उद्यानों के भीतर स्थित हैं और उद्यान के प्रवेश द्वार राज्य सरकार के आदेश से ही बंद है। ऐसे में पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग जोधपुर वृत्त के अधीक्षक बी एल मौर्य ने उम्मेद उद्यान और मंडोर उद्यान के मुख्य प्रवेश द्वार खोलने के आदेश जारी करने के लिए जिला कलेक्टर, नगर निगम और सार्वजनिक विभाग के अधिकारियों से गुहार लगाई है। रेलवे स्टेशन के यार्ड में पौधारोपण किया गया। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने शुक्रवार को जोधपुर रेलवे स्टेशन स्थित रेलवे यार्ड के पास पौधारोपण किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने अमलतास और बेलपत्र के पौधे लगाए। देश भर में जोधपुर एयरपोर्ट की सैंतालीसवीं रैंक airport authority of India की ओर से हाल ही में जारी की गई देश भर के टॉप 50 एयरपोर्ट की रैंकिंग में जोधपुर एयरपोर्ट को सैंतालीसवां स्थान मिला है। यात्री भार कम होने से जोधपुर एयरपोर्ट पिछले साल से तीन स्थान पर और नीचे आ गया है। जोधपुर एयरपोर्ट से गत सितंबर से लेकर मार्च तक पाँच लाख से अधिक यात्रियों ने यात्रा की, जबकि इससे पहले के पाँच महीनों में केवल 50 से साठ हजार यात्रियों ने ही फ्लाइट का उपयोग किया। जोधपुर स्थित राजस्थान हाईकोर्ट ने श्री गंगानगर में संविदा पर नियुक्त जिला लेखा प्रबंधक के एपीओ आदेश पर रोक लगाते हुए पुनः वर्तमान पद पर ज्वाइनिंग कराने के निर्देश दिए हैं। इस मामले में राज्य सरकार को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया गया है। याचिकाकर्ता सतीश गुप्ता के अधिवक्ता ने कोर्ट को बताया कि गद्दों की खरीद में शिकायत सरकार ने कमेटी गठित कर जांच करवाई तो याचिकाकर्ता निर्दोष पाया गया। इसके बावजूद एनएचएम के निदेशक ने पुनः जांच का निर्णय लिया और याचिकाकर्ता को 3 अप्रैल को उपस्थित होने को कहा गया। लॉकडाउन के कारण उन्होंने जयपुर आने में असमर्थता जताते हुए अगली तारीख के लिए बोला, लेकिन सीएमएचओ श्री गंगानगर ने याचिकाकर्ता को एपीओ कर 22 मई को जयपुर भेज दिया। बार काउंसिल ऑफ राजस्थान की पंजीयन समिति की बैठक में 200 नए वकीलों का पंजीयन किया गया। इंद्रराज चौधरी की अध्यक्षता में जोधपुर में हुई बैठक में बतौर सदस्य डॉक्टर सचिन आचार्य भी मौजूद रहे। बैठक में विभिन्न आवेदनों पर विचार किया गया और 200 नए वकीलों के पंजीयन को मंजूरी दी गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।